किसी जंगल के किनारे पर एक चरागाह था। आसपास के गांवों के चरवाहे अपने पशुओं के झुंड के साथ वहां आते थे। जब जानवर घास चरते, तब चरवाहे समय व्यतीत करने के लिए आपस में खेलने लगते। चरागाह में एक बड़ा और पुराना पेड़ था। उसके तने में संकरे मुंह वाला बड़ा सा कोटर था। चरवाहे वहां पहुंचने के पश्चात अपने साथ लाया खाना उस कोट रख देते थे और दोपहर में खाना निकालकर वे एक साथ खाने का आनंद लेते। एक दिन एक भूखा लोमड़ उस ओर आ निकला। तभी उसकी नाक से खाने की गंध टकराई, जिसका पीछा करते हुए वह कोटर तक जा पहुंचा। भूख के कारण उसका पेट पिचका हुआ था, अतः वह आसानी से कोटर में घुस गया। कुछ ही देर में भूखा लोमड़ सारा खाना चट कर गया। अब उसका पेट बहुत फूल गया था। उसने कोटर से बाहर निकलना चाहा तो फूले हुए पेट के कारण बीच में ही फंस गया।